Hello friends, welcome back to my channel mining engineering hub और मैं हूं आपका दोस्त अमित। आज का टॉपिक है Fire Extinguisher यानी अग्निशामक यंत्र। Fire Extinguisher कैसे काम करता है ये समझने से पहले Fire क्या है ये समझने की ज़रूरत है। आज इस वीडियो पे जानेंगे कि Fire क्या है, Fire कितने प्रकार के होते हैं, Fire Extinguisher क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं, कौन सा Fire के लिए कौन सा Fire Extinguisher यूज किया जाता है। चलिए एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले Fire, what is fire? आग क्या है? Fire is a chemical reaction of three elements that is fuel, heat and oxygen. यदि कहीं ऑक्सीजन, हीट और ईंधन मौजूद है तो वो आग लगने का कारण हो सकती है। जिस स्थान पर आग लग रही हो वहाँ से ऑक्सीजन, हीट या ईंधन में से किसी भी एक को यदि हटा दिया जाए तो आग पर आसानी से काबू पाया जा सकता है। विभिन्न प्रकार आग को बुझाने के लिए अलग-अलग अग्निशामक यंत्र प्रयोग किए जाते हैं। उसके बाद देखते हैं Types of Fire, आग कितने प्रकार के होते हैं। बेस्ड ऑन फ्यूल और combustible materials there are six classes of fire. Class A fire जो सॉलिड कॉम्बस्टेबल मटेरियल से होते हैं, जैसे कि कागज़, कपड़े, लकड़ी, कोयला इत्यादि से लगने वाली आग क्लास ए श्रेणी में आते हैं। उसके बाद दूसरा आता है class B fire. Flammable liquids को Fire क्लास बी की श्रेणी में रखा गया है। उदाहरण, उदाहरण के तौर पर पेट्रोल, डीजल, किरोसिन, नेफ्था या पेंट में आग लगती है तो इसे क्लास बी की आग मानी जाती है। उसके बाद आता है class C fire. Flammable gases जैसे hydrogen, butane, methane, LPG, CNG जैसे गैस से होने वाली Fire को सी क्लास की Fire कहा जाता है। उसके बाद आता है क्लास डी Fire. जलने वाले मेटल को Fire क्लास डी की श्रेणी में रखा गया है। बहुत सारी मेटल है जो तापमान के साथ-साथ आग पक-, पकड़ लेती है। उदाहरण iron, magnesium, sodium, aluminium, copper जैसे धातु में जो आग लगती है उसे क्लास डी की आग माना जाता है। उसके बाद आता है class E fire, electrical fire. Electrical fire जब किसी उपकरण में इलेक्ट्रिसिटी का प्रभाव चालू है और उस दौरान उसमें आग लग जाती है तो उसे इलेक्ट्रिकल Fire कहते हैं। ये आग कोई भी उपकरण जैसे ट्रांसफार्मर, ब्रेकर, स्विच या इलेक्ट्रिक पैनल में लग सकती है। इस प्रकार की आग को क्लास ई कहा जाता है। उसके बाद आखिरी में आता है क्लास एफ Fire. हमारे किचन में खाना बनाने के लिए कई प्रकार का ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे कुकिंग ऑयल कहते हैं। इस प्रकार के ऑयल में आग लग जाती है तो इसे क्लास एफ प्रकार की आग कहा जाता है। मेथड्स ऑफ एक्सटिंग्विशिंग Fire. आग को बुझाने के लिए तीन तरीके होते हैं। सबसे पहला है स्टारवेशन। स्टारवेशन का मतलब होता है भूखा मारना, removal of fuel from burning in the fire. इस तरीके से यदि हम आग से ईंधन को हटा देते हैं तो आग बुझ जाती है। इसके बाद दूसरा मेथड आता है स्मूदरिंग। स्मूदरिंग यानी दम घोटना, cutting of supply of oxygen. इसमें अगर हम आग से ऑक्सीजन हटा देते हैं या ख़त्म कर देते हैं तो भी आग बुझ जाती है। और आखिरी है कूलिंग मेथड, यानी ठंडा करना। Cools the heat being produced in the fire to below ignition temperature. इस तरीके से हम आग का तापमान कम कर देते हैं तो आग बुझ जाती है। तो इसके बाद देखते हैं what is fire extinguisher. A fire extinguisher is an active fire protection device used to extinguish or control small fires. It can't be used for out of control fire. Fire extinguisher आग को बुझाने वाला उपकरण है। Fire Extinguisher का इस्तेमाल छोटी आग को बुझाने के लिए किया जाता है जहां आग की शुरुआत हो, अभी विकराल रूप ना लिया हो। ऐसी परिस्थिति में अग्निशामक का उपयोग होता है। Fire Extinguisher अलग-अलग प्रकार के होते हैं। ये प्रकार आग की श्रेणी के आधार पर तैयार किया गया है। इसे कौन से क्लास के आग में कौन सा अग्निशामक इस्तेमाल होगा, इसके आधार पर Fire Extinguisher का प्रकार दिया गया है। Types of fire extinguisher. There are five main types of fire extinguisher. पहला है वाटर टाइप Fire Extinguisher, दूसरा है फोम टाइप Fire Extinguisher, तीसरा है dry powder type fire extinguisher, चौथा है carbon dioxide type fire extinguisher और आखिरी में आता है पांचवा जो है wet chemical type fire extinguisher. चलिए एक एक करके विस्तार में देख लेते हैं। सबसे पहले आता है वाटर टाइप Fire Extinguisher.
Water type fire extinguisher are most common type of extinguisher for class A fire. लकड़ी, कागज़, रबर जैसे ऑर्गेनिक मटेरियल की आग बुझाने के लिए इसका इस्तेमाल खास तौर पे किया जाता है। वाटर टाइप Fire Extinguisher का उपयोग इलेक्ट्रिकल Fire में नहीं कर सकते। किचन Fire और फ्लेमेबल गैस और लिक्विड में आग लगती है तो इसमें भी वाटर Fire Extinguisher का इस्तेमाल नहीं होता है। उसके बाद आता है foam type Fire Extinguisher. Foam type Fire Extinguisher are most common type of extinguisher for class B fires. Foam type Fire Extinguisher का उपयोग ऑर्गेनिक मटेरियल और फ्लेमेबल लिक्विड की आग बुझाने का लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार का अग्निशामक आग के ऊपर एक लेयर बना देता है जिससे ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाता है और आग बुझ जाती है। Electric fire, kitchen fire, metal fire में फोम का इस्तेमाल नहीं करना है। उसके बाद आता है dry powder type Fire Extinguisher. Dry powder Fire Extinguisher are also called ABC Fire Extinguisher because they tackle class A, class B, class C fires. It can also be used for some electrical fires below 1000 volt. इस प्रकार के अग्निशामक को डीसीपी के शॉर्ट नाम से जाना जाता है, जिसे ड्राई केमिकल पाउडर भी कहा जाता है। डीसीपी प्रकार के Fire Extinguisher का इस्तेमाल class A, class B, class C प्रकार के Fire के लिए किया जाता है। तीनों क्लास के Fire में इस्तेमाल होने की वजह से इसे ABC type Fire Extinguisher भी कहा जाता है। किचन Fire और इलेक्ट्रिक उपकरण Fire में डीसीपी का इस्तेमाल नहीं करना है। इसके बाद आता है carbon dioxide type Fire Extinguisher. CO2 Fire Extinguisher are used for electrical fire risks and also used for class B fire, flammable liquids such as paint and petroleum. इस प्रकार का Fire Extinguisher इलेक्ट्रिक उपकरण में आग बुझाने के लिए किया जाता है। इस प्रकार के Fire Extinguisher पे CO2 लिखा रहता है और इस पे ब्लैक कलर का स्टिकर लगा हुआ रहता है। और आखिरी में आता है wet chemical type Fire Extinguisher. Wet chemical Fire Extinguisher are designed for use of class F fires involving cooking oils and fats. इस प्रकार के Fire Extinguisher का इस्तेमाल किचन Fire को बुझाने के लिए किया जाता है, जो Fire क्लास एफ के में शामिल है। इस प्रकार के Fire Extinguisher पर वेट केमिकल लिखा हुआ रहता है और इसके ऊपर येलो कलर का स्टिकर लगा हुआ रहता है। वेट केमिकल के प्रकार के Fire Extinguisher liquid, gas, electrical और मेटल Fire में उपयोग नहीं किया जाता है। इस प्रकार का एक्सटिंग्विशर किचन Fire के लिए ही उत्तम है।
सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आ, अगर अच्छा लगा होगा तो आप आ, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। Thank you.